आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ऐसी स्वादिष्ट मिठाई की रेसिपी जिसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। आप इस मिठाई को खाएँगे तो ये मिठाई आपके मुंह में जाते ही एकदम से घुल जाएगी। इतनी ज़्यादा सॉफ्ट हमारी मिठाई बनकर रेडी होती है। इस मिठाई को बनाने के लिए हमने ना ही कोई मावा, ना ही चाशनी, ना ही पनीर, बिना गैस जलाए हमने इस मिठाई को 10 मिनट में बनाकर रेडी किया है। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और टेस्टी हमारी मिठाई बनकर रेडी होती है। चलिए देखते हैं किस तरह से हमने इस मज़ेदार सी मिठाई को बनाकर रेडी किया है। उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आप मेरी आने वाली कोई भी लेटेस्ट रेसिपी मिस ना कर सकें। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और कमेंट करना ना भूलें। चलिए देखते हैं किस तरह से हम इस रेसिपी को बनाकर रेडी करते हैं। यहाँ पर मैंने ले लिया है एक मिक्सी वाला जार। इसमें हम ऐड करेंगे सात से आठ काजू, छः से सात बादाम, दस से बारह पिस्ता। सभी का हम दरदरा पाउडर बनाकर रेडी कर लेंगे। सभी ड्राई फ्रूट्स का हमारा पाउडर बनकर रेडी हो चुका है। अब हम इसे मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। आप देख सकते हैं मैंने इसका दरदरा पाउडर ही बनाकर रेडी किया है, फाइन पाउडर हमने नहीं बनाया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे थ्री टेबल स्पून मिल्क पाउडर। आप इस रेसिपी से मिठाई बनाएंगे तो आप बार-बार इसी रेसिपी से मिठाई बनाना पसंद करेंगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हमारी मिठाई बनकर रेडी होती है। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून क्रीम। मैं यहाँ पर दूध की उतरी हुई मलाई का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप मलाई का इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर ठंडे दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसका डो बनाकर रेडी कर लेंगे। ये देखिए डो हमारा रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा सॉफ्ट हमारा डो है। इस पॉइंट पर हम इसमें ऐड करेंगे half tablespoon sugar powder. इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए शुगर हमारी अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब हम इसे साइड कर देंगे। इस मिठाई को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ले लिए हैं छः से सात ब्रेड। ब्रेड के हमें कॉर्नर्स कट नहीं करने हैं। कुछ मिठाइयाँ जब हम बनाते हैं तो इस ब्रेड के कॉर्नर्स कट कर देते हैं, लेकिन इस मिठाई में हमें ब्रेड के कॉर्नर्स कट नहीं करने हैं। इसी तरह से हम इसका इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पर मैंने ले लिया है वही वाला मिक्सी का जार। अब हम इसमें ऐड करेंगे ब्रेड। ब्रेड के हमें ब्रेड क्रम्स बनाकर रेडी करने हैं। बिल्कुल बारीक फाइन से हमें इसके ब्रेड क्रम्स बनाने हैं।
ब्रेड क्रम्स हमारे रेडी हो चुके हैं, हम इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे मिक्सिंग बाउल में। स्पून से अच्छे से मिक्स करते हुए हमने इसके ब्रेड क्रम्स बनाकर रेडी कर लिए हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे one fourth cup sugar powder. Spoon से आप इसे मेजर करेंगे तो ये हमारी फोर टेबल स्पून है। मैंने चीनी का पहले से ही फाइन पाउडर बनाकर रेडी कर लिया था। अब हम इसमें ऐड करेंगे one cup milk powder. Milk powder से बिल्कुल बाज़ार जैसी हलवाई स्टाइल हमारी मिठाई बनकर रेडी होएगी। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन फोर्थ कप नारियल का बारूदा। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप ऐड करना चाहें तो इसे ऐड कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सॉफ्ट हैंड से हमें इसे मिक्स करना है। देखिए सभी चीज़ें हमारी अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा दूध ऐड करते हुए इसका डो बनाकर रेडी कर लेंगे। मैंने यहाँ पर ठंडे दूध का इस्तेमाल किया है। अच्छे से मिक्स करते हुए हमें इसका डो बनाकर रेडी करना है। ये देखिए डो हमारा बनकर रेडी हो चुका है। डो बनाने के लिए मैंने यहाँ पर फोर टेबल स्पून दूध का इस्तेमाल किया है। मिठाई को सेट करने के लिए मैंने यहाँ पर ले ली है एक पोलोथीन। इसे हम अच्छे से फैला लेंगे क्योंकि हमें इसी पर मिठाई को सेट करना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे बैटर। बैटर को हमें हाथों की हेल्प से अच्छे से पॉलीथीन पे फैला लेना है। बैटर को हमने अच्छे से सेट कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने काजू, बादाम और पिस्ते का डो बनाकर रेडी किया था, वो ऐड कर देंगे। और इसे भी हम इसी तरह से फैलाकर रेडी कर लेंगे। इसको भी हमने इसी तरह से फैलाकर रेडी कर लिया है। अब ये देखिए इस तरह से हमें पॉलीथीन को फोल्ड करते हुए इसका रोल बनाकर रेडी करना है। ये देखिए इस तरह से रोल हमारा बनकर रेडी हो चुका है। अब हम इसे सेट कर लेंगे। हाथों की हेल्प से हम रोल को अच्छे से सेट कर लेंगे। अब हमें पॉलीथीन को दोनों साइडों से अच्छे से फोल्ड कर लेना है। ये देखिए इस तरह से, जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ, इस तरह से हमें इसे अच्छे से फोल्ड कर लेना है। और इस तरह से टेप करते हुए हमें इसका रोल बनाकर रेडी करना है। इसे हम टेप करते रहेंगे और पॉलीथीन को साइडों से फोल्ड करते रहेंगे।
और इसे अंदर की तरफ प्रेस करते हुए हमें इसका रोल बनाकर रेडी करना है। देखिए, जिसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ, इसी तरह से हम इसे अंदर की साइड प्रेस करेंगे और इसका रोल बनाकर रेडी कर लेंगे। देखिए, रोल हमारा बनकर रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं पहले कितना बड़ा हमारा इसका रोल था, अब हमने इसे अच्छे से सेट किया है तो प्यारा सा हमारा रोल बनकर रेडी हो चुका है। अब हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए फ्रीज़ में रख देंगे। ये देखिए, 15 मिनट के बाद हमारी मिठाई अच्छे से सेट हो चुकी है। मैं इसे आपको ओपन कर कर दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं कितनी प्यारी सी हमारी मिठाई बनकर रेडी हो चुकी है। मैं आपको इसके पीसेस कट कर कर दिखाती हूँ। ये देखिए, कितनी प्यारी सॉफ्ट सी हमारी मिठाई बनकर रेडी हुई है। इस पॉइंट पर अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करें। आप देख सकते हैं कितनी प्यारी सॉफ्ट सी हमारी मिठाई बनकर रेडी हो चुकी है। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और टेस्टी हमारी मिठाई बनकर रेडी होती है। आप एक बार इस रेसिपी से मिठाई बनाएंगे तो आप बार-बार इसी रेसिपी से मिठाई बनाना पसंद करेंगे। आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा सॉफ्ट हमारी मिठाई बनकर रेडी हुई है, बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाली हमारी मिठाई है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।